चलिए आज हमारे बीच में एक और बच्चा है SHREYANSH SHUKLA, जिसकी ऑल इंडिया रैंक 451 है और इनको एनआईटी जमशेदपुर अलॉट हुआ है। और श्रेयांश जो है वो कानपुर से हैं और इन्होंने फाइनल ईयर के साथ ये रैंक अचीव की। तो सबसे पहले बेटा आपको एनआईटी और इस रैंक के लिए बहुत बहुत बधाई। आप क्योंकि बहुत समय से वेट कर रहे थे, अब आप आज आए हो तो ये आप अवार्ड के हकदार हो और एनआईटी जमशेदपुर में भी ऐसे ही परफॉर्म करना है आपको।
Thank you sir.
तो मैं क्योंकि हमेशा सेशन लेता हूं बच्चों, और आप लोग जानते हैं कि इन सेशन का पर्पज होता है आप कहीं ना कहीं चीजें समझें और किस ढंग से आगे करना है, कौन से बच्चे की बात आपको लग जाए या स्ट्राइक करे वो डिपेंड करता है। तो श्रेयांश, आपने भी सेशंस देखे होंगे, आपको भी अपने एक्सपीरियंस बताना है कि आपकी जो सक्सेस जर्नी है कब स्टार्ट हुई। सबसे पहले तो आपने NIMCET के लिए कब सोचा, फिर आपने फाइनल ईयर के साथ ये रैंक अचीव किए, एनआईटी जमशेदपुर मिला है, तो आपका अपनी सक्सेस जर्नी का क्या एक्सपीरियंस है, मैं चाहूंगा डिटेल में बताओ बच्चों को आप।
सर मैं इंटरमीडिएट में था, मेरी दीदी ने एमसीए किया था और वो अमेरिका गई थी, उनका उसी ईयर अमेरिका में उनका वो जॉब लगी थी, तो मुझे उनको देख के एमसीए करने की वो हुई। तो मैंने अपने ग्रेजुएशन में ही सोच लिया था कि मुझे एमसीए ही करना है। एक्चुअली मुझे एमसीए का पेपर कौन से होते हैं, एग्जाम कौन से होता है, ये मुझे नहीं क्लियर था, लेकिन ये मुझे क्लियर था कि मुझे एमसीए ही करना है। मैंने बीएससी कंप्यूटर साइंस से किया, तो जैसे सारे बच्चे करते हैं मैंने भी कंप्यूटर साइंस के कोर्सेज के लिए सौरभ सर से क्लासेस पढ़ी और सौरभ सर की क्लासेस में मैंने आपको देखा था। वो एमसीए के लिए फिर मैंने आपके चैनल पर गया, मुझे तब मुझे पता चला कि एमसीए के लिए NIMCET का एग्जाम होता है। फिर मैं आपसे जुड़ा, आपके मैंने प्रीवियस वीडियो देखे, मैं सेकेंड ईयर में मैं आपसे यूट्यूब के थ्रू आपसे जुड़ता रहा, आपकी क्लासेस देखी थी। और थर्ड ईयर में मैंने सोचा, सोचा था कि आपसे ले लूँगा कोर्स, लेकिन थर्ड ईयर में कोरोना आ गया तो थोड़ी फाइनेंशियल क्राइसिस थी, तो मैं थर्ड ईयर में ज्वाइन नहीं कर पाया। तो आपने, मैंने तो फिर प्लान ड्रॉप कर दिया था, लेकिन आपने फिर एक बार आए और मुझे फास्टैग कोर्स के बारे में बताया यूट्यूब पे, तो मैंने फास्टैग कोर्स ज्वाइन कर लिया और उसके थ्रू आपसे जुड़ा था।
तो देखिए श्रेयांश ने जैसे एक बात बताई, मैंने अक्सर देखा है कि कई लोग जो कि ट्वेल्थ या फर्स्ट ईयर में जाके डिसाइड कर लेते हैं क्या करना है, उनको अक्सर ड्रॉप की जरूरत नहीं पड़ती। जैसे आपके दिमाग में अपनी सिस्टर को यूएस जाते हुए देख के क्लियर था कि मुझे एमसीए करना है, और उस एमसीए करने का एक माइंड सेटअप था।
यस सर।
फिर सौरभ सर की क्लास के बाद आपको समझ में आ गया कि जाना क्या, रास्ता मिल गया। और सेकंड ईयर से आपने जैसे यूट्यूब से फॉलो किया, फिर फाइनल ईयर में आपने Impetus Gurukul का ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन किया। ये जो एक जर्नी है ना, ये मैं हर बच्चे से बोलता हूं कि जब आप ये सुनते हो कि कोई बच्चा फाइनल में सिलेक्ट हुआ है या कोई ने ड्रॉप ही नहीं लिया, उसके कई बार रीजन होते हैं उसके पास, क्योंकि जैसे इसने डिसाइड ही कर लिया था कि क्या करना है, और फर्स्ट ईयर के बाद एक्शन लेना, फिर सेकंड ईयर से आपने यूट्यूब वाली क्लास की, फिर फाइनल ईयर में जाके ऑनलाइन पढ़ाई की, तो ये कहीं ना कहीं अपने आप को एक मोटिवेट करता है। तो श्रेयांश, आप मैं जानना चाहूंगा कि आपका ऑनलाइन का भी ओवरऑल एक्सपीरियंस क्या रहा। कई बच्चे होते हैं जिनको ऐसा लगता है कि फिजिकल क्लास से ही सब कुछ हो सकता है कभी-कभी, तो आप क्योंकि कानपुर से हो तो आप मुझे बता सकते हो कि आपका अपने आप में ऑनलाइन एक्सपीरियंस क्या रहा?
जब मेरा ऑनलाइन का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा। मैं ऑनलाइन क्लासेस पढ़ता था, लेकिन आप हमेशा एडवाइस करते थे कि रेगुलरिटी रखो, रेगुलरिटी रखो, चाहे क्लासेस ऑफलाइन हो या ऑनलाइन, अगर रेगुलरिटी है तो हर जगह अच्छा ही होगा।
बिल्कुल सही बात है SHREYANSH, तो आपकी सक्सेस जर्नी बहुत अच्छी बात है, आपने जो छोटे से वर्ड में सब कुछ बता दिया और कभी आपको कहीं कोई मिसगाइड नहीं हुए आप, आपका बिल्कुल फोकस क्लियर था।
No sir.
जैसे कई लोगों को होता है ग्रेजुएशन में कि हम रेलवे भी कर लें, पीएससी भी कर लें, ऐसा कभी कुछ नहीं हुआ।
No sir.
तो चलो ये बहुत ही खुशी की बात है SHREYANSH. तो अब आप ऐसे ही आगे बढ़ो और खूब तरक्की करो और एनआईटी में जाके भी अच्छा फोकस करो। और मैं बताऊं, ये बहुत अच्छी लाइन है एमसीए, जैसे आपने बोला सिस्टर ने आपकी एमसीए किया और वो यूएस चली गई। आप देखो कि जब बच्चा एमसीए में जॉब लेता है अच्छे कॉलेज का, मुश्किल से तीन चार साल बाद वो ओवरसीज प्रोजेक्ट आते हैं और बहुत लोग बाहर निकल जाते हैं और फिर कई बार वो वहीं रुक जाते हैं। तो आपका मन है कि आपको इंडिया में जॉब करना है, बाहर करना है, पर ये दोनों अपॉर्चुनिटीज कोर्स के थ्रू अवेलेबल है। अच्छे से बस अब अपने सेमेस्टर को फोकस करके चलना।
Okay sir.
All the best once again and congratulation.
Thank you sir.
आप अपने जूनियर्स को कोई अपना मैसेज देना चाहते हैं तो जरूर दीजिए, स्पेशली जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में प्लान करते हैं उनको क्या ऐसी चीजें हैं जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर से एक्शन ले लेना चाहिए।
अगर आप फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में हैं तो मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा, आप फोकस मत अपना हटाइए। अगर आपको एमसीए करना है, आपका फाइनल है, तो डेली पढ़िए। आप जैसा कि सर भी कहते हैं कि एक दिन पढ़ा एक दिन नहीं पढ़ा, ये कभी मत कीजिए, वरना कभी कुछ नहीं हो पाएगा। आप किसी भी लाइफ में जाना चाहे, रेगुलरिटी इज मस्ट.
बिल्कुल सही बात बोली आपने कि जिसमें रेगुलरिटी और कंसिस्टेंसी है वो हमेशा सफल होता है। अब यही रेगुलरिटी और यही कंटिन्यूटी आपको एनआईटी में ही बनाना है। Once again all the best, thank you.
बिल्कुल। Thank you sir.